मोर्चा के सुप्रीमो shibu soren के बड़े सुपुत्र दुर्गा सोरेन की आज जयंती है, लिहाजा पार्टी की ओर से कई कार्यक्रम आयोजित किए गए। लेकिन ख़ास और अहम बात यह है कि आज के कार्यक्रम में पूरा सोरेन परिवार एक साथ मौजूद रहा। ऐसी तस्वीरें कम ही देखने को मिलती हैं जब पूरा का पूरा सोरेन परिवार एक मंच पर आपको नजर आए। दरअसल राजधानी रांची के नामकुम स्थित दुर्गा सोरेन चौक में उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण करने का मौका था। इस दौरान गुरुजी जो झामुमो के सुप्रीमो हैं shibu soren वो मौजूद थे, झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren मौजूद थे, hemant soren की भाभी सीता सोरेन और दुर्गा सोरेन की पत्नी सीता सोरेन पहुंची पहुंची थी, उनके साथ उनकी पुत्री भी पहुंची थी। हालांकि बसंत सोरेन की गैर मौजूदगी थी। ये बताया जा रहा है कि वो रांची से बाहर है, यानी कि आउट ऑफ स्टेशन है। लेकिन कमोबेश पूरा सोरेन परिवार एक मंच पर नजर आया। अब चूंकि झारखंड में जिस तरह की राजनीतिक अस्थिरता का दौर चल रहा है और ये बताया जा रहा है कि सोरेन परिवार ख़ास तौर पर मुश्किल के दौर से गुजर रहा है, मुख्यमंत्री hemant soren की विधायकी पर खतरा है, बसंत सोरेन की विधायकी पर भी खतरा मंडरा रहा है। ऐसे में ये मौका था कि पूरा का पूरी परिवार एक साथ मजबूती के साथ एक दूसरे को थामे रहे। आज के इस जमावड़े को हम किस रूप में देख सकते हैं, उन तमाम विषयों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे सहयोगी मदन। चूँकि ऐसा बहुत कम मौका हम लोगों ने देखा कि गुरुजी hemant soren, सीता सोरेन, उनकी सुपुत्री एक साथ मौजूद हों, क्या इस तस्वीर को हम दूसरे और चश्मे से देख सकते हैं?
बिल्कुल, देखिए इस तस्वीर में जो बदलाव हुआ है उसका सबसे महत्वपूर्ण कारण जो ये सियासी संकट जो पैदा हुआ झारखंड में, जिस तरह से उहापोह की स्थिति सामने आई, इसके बाद सब कुछ ठीक होता हुआ नजर आया। अगर आप कुछ महीने पहले की तस्वीर देखें तो जब दुर्गा सोरेन जी का पुण्यतिथि था तो उस वक्त सुबह सुबह दुर्गा सोरेन की जो पत्नी है सीता सोरेन और उनकी जो बच्चियां हैं वो पहुंचते हैं, उन्हें श्रद्धांजलि देते हैं और वो वापस आ जाते हैं। फिर जो jmm के कार्यकर्ता हैं वो वहां मौजूद रहते हैं और दो से ढाई बजे के बीच में गुरुजी और मुख्यमंत्री hemant soren वहां पहुंचते हैं। पूरी बारिश हो रहे समय में ही उन्होंने वहां पहुंचकर जो है श्रद्धा सुमन अर्पित किया था। लेकिन आज जो तस्वीर सामने आई है वो बहुत कुछ मैसेज दे रहा है। आखिर ये जो एक साथ सब दिख रहे हैं इसके पीछे वजह क्या है? सबसे बड़ा वजह जो आपने देखा कि कई दिनों तक मुख्यमंत्री आवास में जो विधायकों की बैठक हो रही थी उसमें सीता सोरेन नहीं पहुंची थी, लेकिन आखिरी के दो, दो दिन जो थे उसमें सीता सोरेन भी पहुंचने लगी थी। और जो यहाँ से पिकनिक के तौर पर जो कहा जा रहा था कि लतरातू गए थे, उसमें भी आप देखें कि बस में वो सवार होकर गई थी। और जब रायपुर जाने की बात हुई तो रायपुर भी सीता सोरेन खुद गई और वहां तक छह दिनों रह करके जो है फिर आकर यहाँ सर्किट हाउस में भी रुकी और फिर एकजुटता के दिखाते हुए वो विधानसभा पहुंचती है, वहां विश्वास मत हासिल होता है, उनके पक्ष में वोट देते हैं।
यहीं आप अगर विधानसभा सत्र को देखें तो अपने ही सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाते हुए वो विधानसभा के बाहर धरने पर भी बैठती थी, सदन के भीतर भी आवाज़ उठाती थी और कहती थी कि हमारा कोई सुनता नहीं, हमारी सरकार से मांग है। जो भी उनके कोल परियोजना से जो अम्रपाली से जुड़ा हुआ था समस्या जो भी थी, लेकिन सरकार के खिलाफ वो बैठी रहती थी। सरकार के खिलाफ कई विषयों को जेपीएससी से लेकर के तमाम जो विषय थे उस पर वो आवाज़ उठाती रही थी। लेकिन ये दिख रहा था उस वक्त कि रिश्ते जो हैं तल्ख हैं, वो अलग अलग राहें हैं। लेकिन ये जो तस्वीरें सामने आई है, इसे आप कह सकते हैं कि ये एक अच्छी तस्वीर है और जो एकजुट है वो सोरेन परिवार इस जो संकट है अभी सियासी संकट जिसे कह सकते हैं, जिस तरह से बातें सामने आ रही हैं कि राजभवन तक जो चुनाव आयोग के पत्र पहुंच चुके हैं, कभी भी कुछ घोषणा हो सकती है, तो जो कयासों का बाजार गर्म है उस इस बीच ये तस्वीर जो है सुकून देने वाली है।
बिल्कुल, खास बात यह भी है कि आमतौर पर जो सीता सोरेन हैं वो बहुत ज़्यादा घुलती मिलती हुई परिवार से नज़र नहीं आती हैं। कई ऐसे मौके आए जब उन्होंने सोशल मीडिया पर पार्टी लाइन के खिलाफ जाकर भी बातें कही हैं। हालांकि ये वो कहती हैं कि वो पार्टी को आईना दिखा रही है और पार्टी को ट्रैक पर लाने की कोशिश कर रही हैं। लेकिन चूंकि अब निश्चित तौर पर सरकार एक मुश्किल दौर से गुजर रही है और खुद मुख्यमंत्री hemant soren की विधायकी खतरे में पड़ती हुई नजर आ रही है, बसंत सोरेन की विधायकी पर भी खतरा मंडरा रहा है, ऐसे समय में सीता सोरेन एक बिल्कुल एक विधायक के साथ साथ एक बहू का जो फर्ज होता है वो निभाती हुई नजर आ रही हैं। और हमने देखा कि ऐसे क्रुशियल टाइम में किसी तरह की बयानबाजी से सीता सोरेन बचती हुई नजर आ रही हैं। तो ये क्या सीता सोरेन के लिए भी एक साबित करने का मौका है कि वो ये बताएं, हालांकि वो बहू है, बताने की जरूरत नहीं है, फिर भी राजनीतिक तौर पर जो मतभेद है उसमें एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है कि वो अपने आप को साबित करें।
बिल्कुल, देखिए इसी चीज़ का इंतज़ार jmm के कार्यकर्ता भी कर रहे थे। जिस तरह से परिवार में एक अलगाव दिख रहा था, यानी कि जो सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाना, भले ही उसे ये कह रहे थे कि वो आईना दिखा रही है, लेकिन उसे लोग ये मानते थे कि सरकार के खिलाफ ये आवाज़ उठा रही है। जो मुख्यमंत्री हैं और जो सीता सोरेन हैं, उनके बीच सीधा संवाद नहीं है, इस वजह से ऐसी परिस्थितियाँ पैदा हुई है। लेकिन ये जो संकट आया, सियासी संकट, इसमें रिश्ते अच्छे हुए हैं। वजह जो भी हो, जिस तरह से यह सब कुछ ठीक हुआ है, ये अंदर हम नहीं जाना चाहते, लेकिन जो तस्वीरें सामने आई है वो सियासी रूप से काफ़ी अच्छी है और hemant soren को सबसे ज़्यादा सुकून देने वाली है कि घर अगर मजबूत है तो फिर आप दूसरे लोगों से भी अच्छे से मुकाबला कर सकते हैं। और यह तस्वीर भी यही संदेश देता है कि एकजुट परिवार है, बसंत सोरेन हो, सीता सोरेन हो या फिर मुख्यमंत्री hemant soren हो, सभी लोग राजनीति से जुड़े हुए हैं, विधानसभा के सदस्य भी हैं, पार्टी गुरुजी के नेतृत्व में चल रहा है। तो सब जब एकजुट होकर चलेंगे तो बीजेपी हो या फिर और भी कोई संकट हो, उसका मुकाबला जो है अच्छे तरीके से कर सकते हैं। और इसका ये जो सबसे ज़्यादा सही वक्त कह सकते हैं, सही उदाहरण कह सकते हैं।
जी, मुझे याद है कि पिछले वर्ष दुर्गा पूजा की विजयदशमी के दिन ही दुर्गा सोरेन सेना का गठन किया जाता है, जिसका नेतृत्व दुर्गा सोरेन की जो दो सुपुत्री हैं राजश्री और जयश्री सोरेन के हाथों में थमाई जाती है। और ये बताया जाता है कि ये नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है और ये मतलब कि केवल सोशल जो कामों से, सामाजिक कार्यों से इसका सरोकार है। आज जब अपने पिता के जयंती के अवसर पर सीता सोरेन की बड़ी सुपुत्री पहुंची तो ये हम महसूस कर रहे थे कि सोरेन परिवार का की एक भावी पीढ़ी भी वहाँ मौजूद है। और जैसा ये माना जाता है कि आने वाले दिनों में जब परिवार को राजनीतिक तौर पर आगे बढ़ना होगा तो जयश्री राजश्री एक बेहतर विकल्प के तौर पर हैं। वो राजनीतिक तौर पर जागरूक भी हैं, पढ़ी लिखी भी हैं, नोन भी हैं और अपने पिता के कार्यों को जानती समझती हैं। अपने जो दादा हैं या फिर जो उनके चाचा हैं, उन तमाम के कार्यों को जानती समझती हैं। लिहाजा हम ये मानते हैं कि एक भावी पीढ़ी भी वहाँ मौजूद थी और वर्तमान पीढ़ी तो थी ही, लेकिन इस पूरे परिवार ने यह साबित करने की कोशिश की है, एक बेहतर मंच भी आज मिला है कि वे परिवार एकजुट है, मजबूत है, एक साथ है। थोड़ी जो मतभेद तमाम परिवारों में होती है, राजनीतिक तौर पर, गैर राजनीतिक तौर पर, वो यहाँ भी है, लेकिन उन चीज़ों को भुला करके, इग्नोर करके, नज़रअंदाज करके ये परिवार यानी सोरेन परिवार ये बताना और ये दिखाना चाहता है कि वो मजबूती के साथ अब एक दूसरे के साथ खड़ा है। फिलहाल मुझे और मेरे सहयोगी मदन के साथ कैमरा पर्सन संजय को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।